हेलो फ्रेंड्स आपका स्वागत है आपके अपने कुकिंग चैनल टिकिस किचिन में और आज हम टिकिस किचिन में जो बना रहा है वो तो आप देखी सकते हैं नान वो भी बटर नान हम आज बना रहे हैं गारलेक बटर नान वो भी तवे पर तो इस मज़िदार रेसिपी को बनाने के लिए क्या आप रेडी है तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं सिंपल हम जिस तरह से घर में आटा गूंते हैं उसी तरह से हम करेंगे लेकिन यहां पर हम ले रहे हैं मैदा मैदा यहां पर हम ले रहे हैं दो कप देख सकते हैं आप मेरी कप की साइज इस कप की साइज के हिसाब से मैंने दो कप लिए हैं अभी इसमें हम एड़ करेंगे बेकिंग पाउडर वह हमने डाला है एक चमच और डालेंगे बेकिंग सोडा एक चुताई चमच और फिर इसमें हम एड़ करेंगे ओयल दो टी स्पून देख सकते हैं आप फिर इसमें हम एड़ करेंगे नमक स्वाद अनुजार और चीनी डाल देंगे चमच और फिर उसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे दही जो कि हमने लिया है हाप कप तो सारे डिडियोंस हमारे डल चुके हैं अभी बस हमें क्या करना है कि इसको बिल्कुल अच्छे से मिक्स करना है और हमारा डो बना लेना है अगर आपको पानी की जरूरत हो रही है तो आप हलका सा गुन-गुना पानी यूज़ करें इसका डो बनाने के लिए लेकिन सा डो बन कर रेडी हो चुका है हमने बिल्कुल भी पानी यूज़ नहीं किया है बस डो बन जाए तो उसमें हम हलका सा तेल लगा लेंगे और इसको ढखक कर रख लेंगे करीबं देड से दो गंटे के लिए आप इसे 30 से 45 मिर्ट तक भी रख सकते हैं आप इसको जितना ज् यह उसमें ने ले लिया है रख से और उसको हल्का सा अथा अबर कर चाही घंश घंश इना है आप इसको जिस तरह सी चाहें भी सकते हैं लेकिन तो वही रेस्टोरेंट वाली मिलेगी अब जबकि हमने इसे बेल लिया है तो अभी हम से ऊपर डालेंगे बारी कपे हुई धनिया के पत्ते और सोगोजिद गर्लिक क्यूंकि हम गर्लिक नान बना रहे हैं तो गर्लिक तुड बंता ही है तो गर्लिक को हम यहां पर यह बखा लगा देंगे और उसके साथ हमने लिया है हमारे गड़ीज़ बस इसको हलका सा बेल लेना है आप चाहिए तो इस पर कॉलोंजी भी यूज़ कर सकते हैं हलका सा डाल सकते हैं इसमें जो आपके पास अवैलेबिल है आप यूज़ करें अब जब की हमने हमारे ना तो तवे पर यह अच्छे से चिपकेगा नहीं तो अब हमारे नान का जो गीली वाला सर्फेस है उसी को हमने नीचे की तरफ डाल दिया है अब देख सकते हैं इसमें हलिकासा बबल आने लगा है तो आप इसी तरह से फॉर्क की हैल्प से थोड़ा-थोड़ा सा दबा लेना है और फिर देख सकते हैं आप इसमें बबल बिल्कुल अच्छे से आने लगे हैं अभी हमें क्या करना है कि क्योंकि हम बटर नान बना रहा है तो बटर को हम इधर ही लगाएंगे तो यहां पे हम बटर लगा लेंगे बिल्कुल अच्छे से उपर में हर तरफ से और बस बटर लगा लेते ही हमें अब करना है यह कि तवे को बिल्कुल ही उल्टा कर लेना है और उल्टा करते ही क्या हो रहा है कि हमारा जो फ्लेम है वो बन चुका है भट्ती और इसमें हमारा नान सेक रहा है इसको बिल्कुल इसी तरह से घुमा घुमा कर हर तरफ से हमें इसको सेक लेना आप इसमें कितने अच्छे तरज से गोल्डेन ब्राउन कलर के स्पोर्ट्स हो जाते हैं तो एक दम ही इजी तरीके से बिल्कुल कम टाइम में बनकर रेडी हो चुका है हमारा बटर गार्लिक नान देख सकते हैं आप कितना ही कुपसुरत लग रहा है अभी हम इसको निकाल ल तो अब जब कि हमारा सॉफ्टी सॉफ्टी नान बनकर बिल्गुल रेडी हो चुका है आप थे श्क्रेस बीटर ट्राइक करें किसे पनी रेसिपी किसी भी चिकन मतन कुई भी आपकी मन पसंद रेसिपी हो उसके साथ आप इसको जरूरे एक चीलिडी की साथ लिया है जिसका रेसिपी वीडियो हमारे चैनल पर आ चुका है अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो जरूर देखें